कि पैसा खराब है, पैसा नहीं होना चाहिए। हमारे एक ब्रेन सेल की मेमोरी करीब करीब बयासी जीबी होती है।
पैसा या तो ज़मीन का या कमीन का।
तो इस सच को मुझे कहाँ डालना चाहिए, झूठी आवाज़ पर कि सच आवाज़ पर?
भाई उसने बड़ा पैसा कमाया, जरूर कोई दो नंबर का धंधा हाथ लग गया। दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं legends of nation की सीरीज में। और आपको पता है कि हर बार हम एक ऐसे सेलिब्रिटी गेस्ट को बुलाते हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में हजारों लाखों करोड़ों लोगों के दिल में जगह बनाई है और साथ साथ उनकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने में उनका बहुत बड़ा रोल है। तो ऐसी एक शख्सियत आज हमारे साथ में है, NLP coach sir Ram Verma ji. Ram Verma sir, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है, क्योंकि आप legends of nation तो हैं ही हैं, साथ साथ हम लोग आपको देखते हैं बहुत लंबे समय से।
Thank you Amit ji.
मतलब अगर पब्लिक स्पीकिंग इंडस्ट्री बोलूँ तो पिछले लंबे समय से हम आपको देखते आ रहे हैं। तो पहले तो मेरे, मेरे लिए एक सौभाग्य की बात है आज आप हमारे साथ में हैं। सर, एनएलपी को लेकर ना बहुत सारे लोगों के मन में बड़े सारे प्रश्न होते हैं कि क्या, क्या कोई व्यक्ति मेरे माइंड को रीड कर सकता है, क्या कि क्या कोई व्यक्ति मेरे माइंड को रीड करने के बाद ये बता सकता है कि मेरे माइंड में क्या चल रहा है। आजकल तो एक बहुत बड़ा साइंस के रूप में इसको देख भी रहे हैं और कंट्रोवर्शियल टॉपिक भी है अपने आप में। पर कई बार एक मन में प्रश्न आता है कि पैसे को लेकर लोगों के मन में जो मनोविज्ञान है ना, उसमें कहा जाता है कि पैसे के बारे में आप जैसा सोचते हैं वैसे ही पैसा आपके पास आना शुरू हो जाता है, है ना। कि मनी का मैनिफेस्टेशन जो है ना, वो बचपन से ही हमारे माइंड में प्रोग्रामिंग के रूप में आ जाता है। कहते हैं बचपन से ही हमारे माँ बाप ने हमें सिखाया है, बताया है, समझाया है। जैसा हमारे माँ बाप ने हमारे को पैसे के बारे में बताया समझाया है, वैसे ही हमारे बिलीफ सिस्टम बने हैं और उन्हीं बिलीफ सिस्टम के आधार पर हम जीवन में आगे बढ़ते हैं। मुझे नहीं पता ये कितना सच है, पर मैंने बहुत समझा है कि काफ़ी सारे लोगों ने रिसर्च की है कि मैनिफेस्टेशन को समझ के अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है। और बचपन की अगर कोई गलतियां पैसे को लेकर, मनोविज्ञान को लेकर हो भी गई हैं, तो उसको भी चेंज करके, माइंडसेट को चेंज करके आगे बढ़ा जा सकता है। आप इसके बेटर जज हैं, इसके बारे में पहले प्रकाश भी डालिए, थोड़ा बताइए कि क्या वास्तविकता में ऐसा होता है, अगर होता भी है तो अपने उस बिलीफ सिस्टम को कैसे चेंज करें। ये आज हमारे सारे युवा साथी आपसे जानना चाहते हैं।
आ, सबसे पहले तो आपके दर्शकों को मेरा अभिनंदन, नमस्कार और आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया है और बहुत ही अच्छा टॉपिक आपने लिया है कि क्या हम अपने बिलीफ सिस्टम को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं या फिर एनएलपी के द्वारा यानी कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग के द्वारा हम लोगों के दिमाग को पढ़ सकते हैं। देखिए, पढ़ने की तो बात, पढ़ने से भी आगे की बात है डॉक्टर अमित, मैं ये कहूँगा हम उनके दिमाग को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं।
ओके,
पहली तो बात ये समझिए कि जब हम अपने सबकॉन्शियस की बात करते हैं तो सबकॉन्शियस का मीनिंग है कि हमारे पास हमारे ब्रेन सेल्स हैं, जिनका अपने आप में एक कम्युनिकेशन होता है जिसको हम न्यूरोट्रांसमिशन कहते हैं।
जी।
हमारे एक ब्रेन सेल की मेमोरी करीब करीब बयासी जीबी होती है और 82 जीबी एक सेल की, 80 बिलियन
82 जीबी एक सेल की, तो ऐसे कितने सेल होते हैं हमारे माइंड में? 80 बिलियन सेल्स।
जी। और ये 80 बिलियन, बिलियन सेल्स जब भी आपके साथ कोई भी इवेंट लाइफ में हुई है, उन इवेंट्स को इन्होंने रखा हुआ है।
जी। ओके।
और कोई भी इवेंट आपकी लाइफ में अगर अब आ जाए, कोई न्यूज़ पढ़ लें, वो ट्रिगर कर देती हैं उसी मेमोरी को,
हम्म हम्म। अच्छा, बचपन की चीजें रिकॉल हो जाती हैं।
रिकॉल। और कई बार उसका आपको पता नहीं होता, उसकी इमोशन आपके अंदर आ जाती है।
हाँ, ठीक बात है जी।
अगर मैं बातों बातों में आपसे कहूँ कि थिंक ऑफ द मेमोरी या think of the event of your past जहाँ पर आप बहुत खुश हुए हैं, इमीडिएटली आपके माइंड ने उन्हें उठाना शुरू कर दिया है।
हम्म।
अगर मैं ये किसी से पूछूं कि थिंक ऑफ द इवेंट जब आप सबसे ज़्यादा दुखी महसूस हुए थे, तो वो इवेंट, इवेंट एकदम से आ जाएगी।
हम्म जी।
यानी कि हमारी प्रोग्रामिंग हमारे ब्रेन के अंदर इस तरह से है, what ever we think immediately हमारा सबकॉन्शियस उसी को सत्य करते हुए, सच करते हुए वही इवेंट हमारे अंदर क्रिएट कर देता है और वही हमारी रियलिटी पूरी बॉडी में एक केमिस्ट्री में बदल जाती है, जिसको हम ग्लैंड्स कहते हैं या हार्मोन कहते हैं।
ओके। ओके।
अब सवाल उठता है कि बिलीफ क्या है, और इसके ऊपर बहुत सारी बातें होती हैं। आप तो आ, लोगों के पहले से ही बिलीफ बदलते आ रहे हैं, मुझे आज आपने मौका दिया। तो बिलीफ बेसिकली यूँ समझिए, हमारे ब्रेन सेल्स का जो आपस में कनेक्शन है, अगर वो किसी चीज़ पर कोई डाउट ना करें और वो ये मान लें कि ये कप नहीं है, ये टाइगर है या ये फिर कोबरा है, तो ये बस मेरा बिलीफ बन गया।
जी। हम्म।
यानी कि जो अनचैलेंज्ड जो मेरी प्रोग्रामिंग है वही मेरा बिलीफ है। अगर मैं ये कहूँ कि अंधेरे में डर है तो बस मेरे लिए डर है, आपके लिए हो सकता है अंधेरा कुछ भी ना हो।
जी। बिल्कुल।
समझ गए मेरी बात? तो बेसिकली ये कमांडर्स हैं हमारे ब्रेन के लिए। गड़बड़ ये होती है अमित जी कि कई बार हमारे बचपन में कुछ इवेंट्स ऐसी घटती हैं और उसको हम फिर रीइंफोर्स कर देते हैं और वो बिलीफ बन जाते हैं।
जी।
फॉर एग्जाम्पल, एक बच्चा खेल रहा है अपनी नानी के साथ और उसकी नानी ने बोल दिया, देखो यार पड़ोसी के घर जब से पैसा आया ना, हमारे पड़ोसी जो हैं इनके बच्चे बिगड़ गए।
हम्म।
और अब आप, मैं एक बच्चा हूं, मैंने ये सुन लिया और अगला सेंटेंस उन्होंने ये बोल दिया और पैसा बड़ा खराब है, कोई बात नहीं,
हाँ हाँ, ये बिलीफ होता है सर काफ़ी लोगों के लिए मैंने, कि अगर पैसा आ जाएगा तो आदमी बिगड़ जाएगा, पैसा आने के बाद दिमाग खराब हो जाता है, पैसे से लोग आ जाते हैं तो खराब हो जाते हैं। अच्छा, पैसा बुरी तरीके से ही कमाया सकता है, जरूर उसका कोई दो नंबर का धंधा हो। <laughs> ये डायलॉग तो बहुत लोगों को बोलता है, भाई उसने बड़ा पैसा कमाया, जरूर कोई दो नंबर का धंधा हाथ लग गया है।
ये भी बिल्कुल यही है। तो बस यहाँ से जैसे ही आपने एक और इवेंट आपने ले ली लाइफ में कि यार फलां आदमी ने देखो पैसा कमाया है, फलां मूवी में देखो उस विलन के पास पैसा था, वही सबसे ज़्यादा गलती करता था, तो अब आपके दिमाग के अंदर एक बिलीफ क्रिएट हो गया, जबकि वो मात्र एक ओपिनियन मात्र थी या एक इवेंट मात्र थी कि पैसा खराब है, पैसा नहीं होना चाहिए।
हम्म। जी।
यहाँ तक कोई नुकसान नहीं है। नुकसान ये है कि आज मैं मान लेते हैं मुझे पैसे की आवश्यकता है, ठीक है ना, मुझे अपने बच्चे पढ़ाने हैं, मुझे अपने घर को अच्छा चलाना है, मुझे कुछ और काम करने हैं जिसमें पैसे की आवश्यकता है, लेकिन मेरे कुछ न्यूरॉन के अंदर, मेरी ब्रेन सेल्स के अंदर ये पड़ा है पैसा खराब है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
वो मुझे अननोइंगली रोकता रहेगा।
मतलब पैसे के प्रति जो हमारा बिलीव है वो पॉजिटिव होना चाहिए।
बहुत पॉजिटिव होना चाहिए।
अभी मैं एक वैसी बचपन की आपको एक बात बताता हूँ। हमारे एक रिलेटिव हैं, उनका एक डायलॉग बड़ा फेमस है पैसे को लेके, कहते बेटे पैसा या तो ज़मीन का या कमीन का। तो <laughs> तो अब अब भाई देखो, या तो आपका ज़मीन होगी बहुत सारी या आपको कमीना बनना पड़ेगा। तो उनका बेटा कहता था कि पापा देखो हम तो ज़मीन ले लेंगे, कमीने तो हम बन नहीं सकते। तो मतलब ये डायलॉग है, मतलब ऐसा मैंने कई बार सुना है कि भाई पैसा या तो ज़मीन का या कमीन का, मतलब भले आदमी का तो पैसा हो ही नहीं सकता।
हाँ।
पर अगर देखा जाए तो दुनिया में हज़ारों करोड़ों ऐसे लोग हैं जो बहुत सज्जन पुरुष हैं और पैसे की उनके पास भरमार था, पैसा है उनके पास। तो ऐसा नहीं है कि पैसा ज़मीन का या कमीन का। कई लोग ऐसे हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है लेकिन पैसा बहुत है। दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज के सीईओज अपनी खुद की ज़मीन नहीं खरीद रहे, किराए पर ले रहे हैं। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है कि पैसा ज़मीन का या कमीन का।
यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसलिए आप इन इन बिलीफ्स को कभी भी सबकॉन्शियस में जाकर एनएलपी की टेक्निक से हम यही सिखाते हैं कि ये टेक्निक अब आप लगा दो। जो सच्चाई आपके माइंड ने बना ली है उसे आप झूठा बना सकते हो माइंड के पॉइंट ऑफ व्यू पर जाकर।
ग्रेट।
पैसा खराब है, अगर ये सच्चाई आपके सबकॉन्शियस ने बना ली है तो भैया इसको जल्दी से पूरी तरह से इसे निगेट करने ला, और इसे निगेट करने की मैं टेक्निक भी आपके साथ शेयर भी करूंगा।
हाँ सर, देखिए चीज़ें तो समझ में आती है पर कोई सॉल्यूशन नहीं बताता है। तो सॉल्यूशन हमें चाहिए कि सर इसको कैसे मैनिफेस्ट किया जा सकता है, कैसे इसको समझा जा सकता है और कैसे उस बिलीफ सिस्टम को चेंज करते हुए उस बात को अपने जहन में हम बसा सकते हैं कि भाई हाँ सच में ऐसा होता है। हाँ एक घटना मैं आपको बता रहा हूँ बड़ी मज़ेदार। कहते हैं ना कि पेरेंट्स जो होते हैं ना वही डिसाइड करते हैं कि हमारे बच्चे का माइंडसेट कैसा बनेगा। हम लाइफ में क्यों आगे बढ़ पाए, क्योंकि चाहे हमारे पास कुछ भी नहीं था पर हमारे पेरेंट्स ने जो हमें बिलीफ सिस्टम दिया ना वो हमेशा ऐसा दिया कि बेटा हम सब कुछ कर सकते हैं। हम बहुत ज़्यादा मतलब रिच नहीं थे, एक नॉर्मल पुअर फैमिली में ही आते थे, लेकिन एक बिलीफ सिस्टम था। हमारे पेरेंट्स कहते रहे बेटा जो चीज़ तुम्हें चाहिए हम सब कुछ ला सकते हैं, तुम्हें जो भी चीज़ चाहिए वो तुम्हें मिल जाएगी। मतलब स्कूल में भी हम जाते थे तो हमारी जो ड्रेस थी वो पूरी वेल वॉश हुई, वेल मतलब स्टीम वगैरह हुई हुई, अच्छे से प्रेस हुई हुई थी। बैग हमारा बहुत अच्छा बिल्कुल नया रहता था हमेशा, बुक्स पे जिल्द कवर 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 वगैरह चढ़ा रहता था। और जब हमारे स्कूल में हमारे बाकी सभी दोस्तों के पास पचास पैसे या एक रुपया मिलता था, उस समय मेरे फादर ने मुझे अपना एक पर्स दिया था, वॉलेट था उनका, तो वो पुराना हो गया था, उन्होंने मुझे दे दिया। उसमें एक दस का नोट, एक पाँच का नोट, एक बीस का नोट, दस का नोट, पाँच का नोट, और जो मैं डेली खर्च करता हूँ एक रुपया दो रुपये उस समय मिलते थे। पर हमेशा हमें बिलीव रहता था कि I am rich, क्योंकि एक गरीब आदमी के लिए दस बीस रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। पर बच्चों के मन में वो माइंडसेट डाल देना कि देखो मेरी क्लास में सबके पास पचास पैसे या एक रुपया है, पर मेरे पास बीस रुपये भी है, दस भी है, पाँच भी है, दो भी है। मेरे फादर ने कहा कि इसको संभाल के रखना है, खर्च करने के लिए ही है, वो आपकी पावर है जो आपको ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल होगी।
राइट राइट
तो वो सेविंग की हैबिट मनी को मैनिफेस्ट करने के साथ साथ उसकी पावर को समझने का जो जरिया था, ज़रूरी नहीं कि हर व्यक्ति को एनएलपी के बारे में पता हो, पर पेरेंट्स भी हमारे माइंड में वो चीज़ें फीड करते हैं कि हमारा बिलीफ सिस्टम कैसे काम करेगा।
यस।
तो ये हमें हमेशा ऐसा लगता था। और उन्होंने ये भी कहा था कि बेटा तुम लाइफ में जो भी करना चाहोगे ना वो सब कुछ होगा। कभी नहीं कहते थे कि ये नहीं होगा वो नहीं होगा। इसको एक घटना से बता देता हूँ कि वो गली में पहले जब बहुत पुराने समय की अगर लोगों को बात याद हो तो जो कॉलोनीज होती थी उसमें वो सपेरे आते थे, सांप की बीन बजा के वो दिखाने वाले सांप का खेल। तो कुछ बच्चे सांप से डरते थे, तो मेरे फादर कहते थे बेटे ये जो सांप होते हैं ना इनका जहर निकला हुआ होता है, ये ना काटते हैं ना कुछ करते हैं, आप चाहो तो सांप को पकड़ सकते हो।
हम्म।
तो हमें बिल्कुल डर नहीं लगता था बचपन से ही, जबकि बहुत सारे बच्चे बहुत डरते हैं सांप से। तो सांप को एक दुमई सांप होता था, दो मुंह वाला, कहते तो बिल्कुल ही नहीं काटता, तो हम उसको लेके गले में डाल लेते थे।
हम्म।
और हमारे फादर उसको एक रुपया देते थे सांप वाले को कि मेरे बेटे के गले में डाल। तो हम कहीं भी देखते थे सांप वाला तो हम सांप जरूर लेते थे कि यार एक फोटो, एक मतलब सांप लेकर अपने को फील करना है कि यार सांप के साथ कैसा लगता है। तो हमें डर नहीं लगता था। उन्होंने बिलीफ सिस्टम से हमारा डर सांप के प्रति निकाल दिया था। तो शायद मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, है ना।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
कोई बच्चों को देखते डर, अरे सांप है बेटा डस लेगा, तो वो पूरी जिंदगी सांप से डरता रहेगा।
हम्म। बिल्कुल इसी तरह से हमारा, इसको हम रेफरेंस कहते हैं।
जी।
जब आपके पास एक रुपया जो आपको खर्च करना तो वो अलग है, और आपके जेब में बीस का नोट भी है, दस का भी है, पाँच का भी है, दो का भी है, याद रखिएगा तो आपका माइंड रोजाना एक रेफरेंस को रीइंफोर्स कर रहा है कि मेरे पास ये है, और वो जो रीइंफोर्समेंट है इसे ही हम न्यूरल पाथवे या माइंड नेटवर्क कहते हैं।
जी। ग्रेट।
गड़बड़ ये हो जाती है कि कई बार पैसे के लिए, सेहत के लिए हमारे जो ये नेटवर्क है ये ख़राब बन जाता है, कुछ रेफरेंस ऐसे आ जाते हैं लाइफ में।
हम्म।
लेकिन अच्छी बात यह है कि मैं एनएलपी से या हम एनएलपी के द्वारा इन इवेंट्स को एक बार में ही इस बिलीफ को बदल सकते हैं, और वो भी इंटरनल वर्ल्ड में जाकर।
जी। जी।
वही टेक्निक मैं आपके साथ यहाँ शेयर जरूर करूँगा।
प्लीज़ सर, मैं ज़रूर जानना चाहूँगा, क्योंकि बिना ट्रेनिंग के भी शायद बचपन से हमें वो चीज़ें मिली है, पर जब ट्रेनिंग मिल जाए, उसके बारे में और नॉलेज हो जाए, तो शायद और ज़्यादा एनहांसमेंट हो सकता है।
यस।
आपको ये टेक्निक को प्रैक्टिस करना है, और सर जैसे बता रहे हैं पहले तो उसको नोट कर लेना, वीडियो को पॉज करना, ध्यान से समझना, समझने के बाद उसको अपनी लाइफ में जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप वो सब कुछ कर पाएंगे। प्लीज़ सर।
हाँ, तो ये टेक्निक मुझे मेरे एक मेंटोर ने ही, जब मैं एनएलपी की जर्नी में आगे बढ़ रहा था तो मेरे कुछ बिलीफ पैसे के तो निश्चित रूप से वो नेगेटिव ही थे। मैं सोचा करता था लोगों का भला करना पैसे की क्या आवश्यकता है, लेकिन बगैर पैसे के आप कुछ नहीं कर सकते, पैसा आपको चाहिए ही चाहिए। तब उन्होंने मेरे एक बिलीफ को बदला जो मुझे बहुत ही खूबसूरत टेक्निक लगी, और वो कहीं भी आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं। आपके माइंड के अंदर सच अलग पड़ा हुआ है और झूठ अलग पड़ा हुआ है। पहला स्टेप आप सब लोग ये करें कि आप अपना नाम मानो हजारों लोगों के सामने बोल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरा नाम ram verma है और मेरे सामने मान लेते हैं हजारों लोग हैं, तो मैं लोगों को कह रहा हूँ my name is Ram Verma.
अब आप इमेजिन करें कि इस नाम को आप बार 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 बोल रहे हैं, माय नेम इज़ राम, आप अपना नाम बोलेंगे निश्चित रूप से जो भी आप है, और अब आप धीरे से इमेजिन करें कि ये आवाज़ आपको कहाँ से आ रही है, आपके सबकॉन्शियस में। आप कई बार पाएंगे वो आवाज़ आपकी लेफ्ट में है या बीच में है या, या आपके गले से निकल रही है या हृदय से निकल रही है। ये आपका एक पर्टिकुलर एक, एक एनालिसिस हो गई कि मेरा नाम जो सच पड़ा है वो यहाँ पर पड़ा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मैं जब देखता हूँ तो मुझे ये लगता है कि वो आवाज़ यहाँ पर ओरिजिन हो रही है उसकी और यहाँ से वो आवाज़ मिल रही है। लेकिन अगर मैं अब आपसे कहूँ कि आप अब कोई झूठा नाम ले, फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ मैं my name is Madan Pal, तो मदन पाल मेरा नाम नहीं है, पर मैं इसे सुन रहा हूँ बार बार, मानो मानो मैं लोगों से कह रहा हूँ my name is Madan Pal, my name is Madan Pal, तो इमीडिएटली मुझे लग रहा है कि my name is Ram Verma अलग है और my name is Madan Pal बिल्कुल अलग लोकेशन आ रही है, अलग इसकी टोन आ रही है, अलग इसका वॉल्यूम आ रहा है, इवन दोनों की स्पीड अलग आ रही है। ये आवाज़ मुझे कहीं और सुनाई दे रही है क्योंकि ये झूठ है, और जो सच वाली है वो कहीं और है।
ओके,
अब आप एक काम करें, जहां पर आपका कोई भी पॉजिटिव बिलीफ बनाना आप चाहते हैं, मान लेते हैं मैं ये मानता हूं कि yes I can make money और आई कैन अट्रैक्ट मनी, और मनी के लिए मैं वर्दी हूं, मैं योग्य हूं, मैं लायक हूं, तो इस सच को मुझे कहाँ डालना चाहिए, झूठी आवाज़ पर कि सच आवाज़ पर? निश्चित रूप से अपने सच की आवाज़ पर डालना होगा कि my name is Ram Verma and I am attracting money.
money.
और इस आवाज़ को मैं कंटिन्यूसली जब प्रैक्टिस करूंगा, now it becomes my mind's imprint. ये मेरे माइंड का इम्प्रिंट बन गया है जहां पर मेरा सच पड़ा है, यानी कि मेरे न्यूरॉन्स के लिए अब ये एक सच हो गया है। लेकिन अगर मेरे पास एक बिलीफ पड़ा है कि पैसा खराब है, पैसा नहीं आना चाहिए, पैसे से बच्चे बिगड़ जाते हैं, पैसे से बीमारियां आती हैं, और ये झूठ है, ये झूठ है, पर हाँ पैसे वाले लोग खराब होते हैं, पैसे वाले लोग घमंडी होते हैं।
तो पैसे वाले लोग खराब होते हैं, पैसे वाले लोग घमंडी होते हैं, ये भी बहुत सारे लोगों का बिलीव होता है ना, पैसा है ना तो घमंड तो आएगा ही।
तो इस झूठ, इस इस बिलीफ को कमजोर करने के लिए अपने माइंड में मैं इस बिलीफ को वहां सुनूंगा जहां मेरा झूठ पड़ा है।
जी,
और जैसे ही मैं इसको सुनना शुरू करूंगा, my name is Madan Pal, और लोग कहते हैं कि पैसे से लोग घमंडी बन जाते हैं, तो अब मेरा माइंड इस आवाज को जो इंटरनल है वहां पर शिफ्ट कर देगा जहां मेरा झूठ पड़ा है।
वहां स्टोर कर देगा। ओके, मतलब ये एक तरह से हार्ड डिस्क है, उसमें अलग अलग ड्राइव बने हुए हैं कि भाई सारा झूठ इस ड्राइव में, जैसे हम लैपटॉप में बना लेते हैं कि भाई एक ड्राइव है, यहाँ मेरे सॉन्ग्स हैं, यहाँ वीडियोस हैं, यहाँ इमेजेस हैं, तो इमेज डालनी है तो यहाँ जाएगी, सॉन्ग डालना है तो यहाँ जाएगा, वीडियो जाएगी तो यहाँ डालना है।
ये हार्ड एग्जैक्टली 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 ये यहाँ जाएगा और वीडियो जाएगा यहाँ जाएगा, बिल्कुल ऐसे ही कर सकते हैं।
पर सर विजुलाइज कैसे हो पा रहा है? मतलब बात बहुत अच्छी लग रही है मुझे, पर जो आप मुझे बता रहे हैं ना, मैं इसको कंप्यूटर फॉर्मेट में समझ रहा हूँ। अब कहते हैं कि भाई माइंड एक कंप्यूटर है, पर फिर भी मुझे बार बार ये लग रहा है कि हाँ ठीक है, ये फाइल मुझे यहाँ सेव करनी है, क्योंकि वहाँ दिख रहा है, वहाँ स्क्रीन पर मुझे दिख रहा है कि ये सी ड्राइव है, ये डी ड्राइव है, ये ई ड्राइव, ये एफ ड्राइव है, गाने मुझे यहाँ डालने हैं, यहाँ डालने डालने।
हाँ।
तो माइंड में वो ड्राइव मुझे कैसे दिखे, इसको कैसे प्रैक्टिस करूँ मैं, है ना?
राइट, ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि अभी आप एक कॉन्शियस माइंड में यानी कि चेतना भाव में ज़्यादा हैं, इसलिए आप इंटरनल वर्ल्ड में अभी नहीं जा रहे हैं।
जी जी।
इसके लिए मैं आप सब लोगों से एक बात करूंगा। एनएलपी ये कहती है या माइंड टेक्नोलॉजी ये कहती है कि भाई अगर आपको इतना भी नहीं अभी समझ में आ रहा है कि वो आवाज़ कैसे ढूंढूं, यद्यपि अगर आप पाँच से दस मिनट शांत रहकर बैठ जाएं और माय नेम इज़ करके और माय नेम इज़ झूठा नाम करके सुनना शुरू करें तो आप सब लोग इसके डिफरेंस को पा लेंगे।
जी। ओके।
लेकिन अगर नहीं भी पा रहे हैं तो मैं अग, अगला क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि भाई अगर तुमने सच वाली आवाज़ और झूठ वाली आवाज़ इन दोनों को कहीं प्लेस करना है तो कहाँ करोगे? बस वही आपकी लोकेशन मानी जाएगी।
ओके।
बस यही इसका सीक्रेट है। मान लेते हैं आप कहते हैं कि सर दिल की आवाज़ तो ना, जो सच की आवाज़ है वो तो मेरे इंटरनल वर्ल्ड से ऊपर की तरफ आ रही है और वो मैं यहाँ प्लेस करना चाहता हूँ हार्ट पर।
इंटरनल ऑर्गन से आती है।
अगर यहाँ पर वो सच की आवाज़ हार्ट पर कर रहे हैं तो वो जो उसके साथ जुड़ा हुआ बिलीफ है उसको, जिसको आप सच बनाना चाहते हैं, उसे भी उसी के साथ अटैच कर लें और अपने माइंड में या किसी भी लोकेशन पर उसको आप उसी तरह से फिक्स कर सकते हैं। और जो झूठ की आपकी आवाज़ है, जहाँ पर आप झूठा करना चाहते हैं पुराने बिलीफ को, आप इमेजिन करें कि वो वो आवाज़ जो झूठी है निश्चित रूप से उससे तो अलग ही होगी, जो सच की आवाज़ है उससे तो अलग ही होगी ना।
जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल।
बस उसे कहीं भी लोकेशन देकर उसी लोकेशन पर आप झूठी आवाज़ को पंद्रह बीस बार सुन लीजिएगा, सडनली आपका माइंड उस पुराने बिलीफ को ऑटोमेटिक मोड में ही छोड़ देगा। कल से ही आप उससे फ्री हो जाएंगे।
ओके, ग्रेट। सर अब कोई थॉट है, कई बार क्या होता है हमारे जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं घट गई जिसकी वजह से वो चीज़ आती है, हम इमोशनल हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए, मैं कहूँगा मान लो किसी के माता पिता दोनों जीवित हैं, उसके किसी जानकार के कोई पेरेंट की डेथ हो जाती है, मदर की या फादर की, तो वो फीलिंग में आ नहीं पाती है कि हाँ ठीक है दोस्त है, जाना है मुझे, देखना है कि हाँ फादर की डेथ हो गई या मदर की डेथ हो गई, क्रिमिनेशन पर जाना है, उसको फील नहीं आ पाता। पर ये पता है हाँ ठीक है मैं एक फॉर्मेलिटी के लिए आया हूँ। लेकिन उनमें से उस व्यक्ति में से किसी व्यक्ति की यदि माता या पिता में से किसी एक की डेथ हो गई या दोनों उसके साथ नहीं है, और जब वो किसी और के क्रिमिनेशन में जाता है तो वहाँ जो उसकी फीलिंग है ना वो हार्ट से आ जाती है बिल्कुल, उसकी आंखें भर आती हैं, क्योंकि उसको वो इमेजिनेशन में सब कुछ वही नज़र आ रहा होता है कि यार मेरे साथ ऐसा हुआ था, मेरे फादर की डेथ हुई या मेरी मदर की डेथ हुई तो मेरे साथ कैसा हुआ। मैं इस बात को पता है क्यों कह पा रहा हूँ, जब तक मेरे फादर जीवित थे ना सर, 2009 में मेरे फादर की डेथ हुई, तो जब तक मेरे फादर जीवित थे तो कभी भी किसी की डेथ होती थी ना तो मुझे लगता तो था कि एक व्यक्ति चला गया यार, दुख की बात है। देखो दुख की बात भी ना दो तरह से होती है, एक दुख की बात आप अंदर फील कर रहे हैं, अच्छा फादर की डेथ हो गई या मदर की डेथ हो गई, तो दुख की फीलिंग अंदर होती है।
हम्म।
तो मैं जनरल मुझे लगता रहा कि अच्छा ठीक है यार, मेरे जानकार हैं, मेरे नोन हैं, उनके फादर की डेथ हो गई तो दुखद घटना है।
और 2009 के बाद जब मैं किसी का, किसी नोन पर्सन का सुनता हूँ कि उसके फादर की डेथ हो गई, और अगर मैं वहाँ गया हूँ किसी, मतलब मैं वहाँ जाने का मुझे मौका मिल पाया है, मैं वहाँ गया हूँ, तो कहीं ना कहीं ना आप बिलीव करें सर कि जिस समय वो क्रिमिनेशन ग्राउंड पर होते हैं ना, उस समय चाहे मैं उसके फादर से लाइफ में पहले कभी नहीं मिला, लेकिन मुझे वो सारी बात रिकॉल हो जाती है। मुझे वो सारी चीज़, वो चिता पर व्यक्ति की ले, लेटी हुई जो बॉडी है, रखी हुई बॉडी है, उसको देखते हुए ना मुझे अपने subconscious mind से वो सब रियलाइज़ होता है। और मैं खुद कई बार ऐसा हुआ है कि आंसू मेरे निकल जाते हैं और मैं बड़ी अच्छा कंट्रोल करता हूँ उसको, पर मुझे वो फीलिंग सेम आ जाती है कि हाँ किसी के फादर की डेथ हुई है तो कितना पेनफुल रहा होगा उसके ऊपर, क्योंकि ये बात मेरे ऊपर बीत चुकी है।
हम्म।
अब देखो ये बात करते करते भी शायद मैं उसी फीलिंग में चला गया हूँ। तो कई बार क्या होता है कि बिलीफ सिस्टम में कैसी चीज़ों को स्टोर करना है, मुझे तो लगता है कि वो यहाँ से फीलिंग मेरी है, है ना।
हम्म।
अगर कोई फीलिंग ऐसी है कि कोई घटना ऐसी है जिसको कोई व्यक्ति शेयर नहीं करना चाहता, या वो चाहता है कि वो मेरे माइंड से वो हट जाए।
हम्म।
जैसे एक घटना मैं आपको बताता हूँ, मुझे इसकी नॉलेज नहीं है एनएलपी की, लेकिन लाइफ में क्या होता है ना, कई चीज़ नोइंगली और कोई चीज़ अननोइंगली आपको पता होती है।
हम्म।
जैसे लोग बीमार हो जाते हैं, कभी कोई बीमारी हो गई, कभी कुछ हो गया, कभी कोई प्रॉब्लम हो गई, चोट लग गई, तो लोग ना उसको लेके उसको लेके उसके ऊपर बहुत सारी बातें करते हैं। जैसे बीपी शुगर है फॉर एग्जांपल, किसी व्यक्ति से मिले, अरे भाई साहब बीपी तो मेरा ये चल रहा है, शुगर तो मेरा, उस कहानी को गाते रहते हैं। और मुझे ऐसा लगता है, मतलब मुझे ना वो चीज़ कान में जाती नहीं है। कोई अगर अपनी बीमारियां गिना रहा हो, बता रहा हो, वैसे ये बहुत गलत बात भी है कि कोई अपना दुख बताए और आप उसको नहीं सुन रहे हैं, पर बिलीव मी सर कि कोई मुझे जब अपनी कहानी बता रहा होता ना, कोई परेशानी, वो वाली परेशानी जो हो गई ठीक हो गई, लेकिन वो उसको गा के सुना रहा है, तो मेरे वो कानों में जाती नहीं है, मेरे सॉफ्टवेयर में वो इंस्टॉल नहीं होती, और मुझे लगता है यार ये बेकार की बातें बता रहा है। ऐसे ही मेरे साथ अगर क्यों ऐसा क्यों है, क्योंकि मेरे साथ भी तो कभी ऐसा नहीं, हमेशा स्वस्थ रहा हूँ, कभी कोई बीमारी हो गई, कभी कोई डिसीज़ हो गई, या कभी कोई चोट लग गई, इंजरी हो गई, तो मेरे माइंड में ना वो चीज़ एक स्पेस नहीं बनाती, ठीक होती है और मैं उसको बिल्कुल भूल जाता हूँ एक तरह से। मतलब मेरे नोन पर्सन को बताना पड़ता तेरे साथ ही हुआ था, अच्छा मेरे साथ हुआ था, अच्छा हाँ यार ये तो मुझे भी हुआ था। तो मैंने ऐसा बिलीफ सिस्टम बनाया हुआ है। और अगर कोई चीज़ ऐसी घटना हो गई, इसको डिलीट कैसे करें, ये चीज़ मैं थोड़ा जानना चाहता हूँ।
हाँ देखिए, इसमें दो तीन चीज़ें आपने करी। पहली तो चीज़, बहुत सारे लोगों को कई बार इमोशनल बर्डन या पेन रहता है।
जी।
किसी के ग्रीफ का होता है, किसी का ब्रेकअप हो जाता है, किसी को लॉस हो जाता है, किसी को अकेलापन हो जाता है, किसी की पार्टनरशिप जो मैरिज की है वो एक बहुत आई मीन हेल्दी नहीं रहती।
जी।
पहले तो उसको ना मैं सभी लोगों को एक गिफ्ट देना चाहूँगा, जब भी आपके पास कोई भी इमोशनल बर्डन हो और किसी भी तरह का इमोशन हो, तो बेसिकली एक टेक्निक है हमारे यहाँ एंकरिंग।
जी। जी।
एंकरिंग का मतलब है ट्रिगर, कि जैसे ही आपने किसी से रेस्टोरेंट को देखा, अचानक आपको भूख लगने लगी, किसी आदमी को देखा तो प्यार आ गया और किसी को देखा तो गुस्सा आ गया।
जी। गुस्सा आ गया।
तो हम ट्रिगर्ड हैं बेसिकली बहुत सारी चीज़ों से, क्लियर है? और जो ट्रिगर है वो बेसिकली हमारे कॉन्शियस माइंड से, लॉजिक माइंड से परे की बात है। ऐसे नहीं कर सकते हम कि अब हमें किसी तरह से कंट्रोल कर दो अपने सलाइवरी ग्लैंड को कि ये रेस्टोरेंट देखकर पानी ना डाले मुंह में।
हाँ।
अब आपको एक छोटी सी टेक्निक मैं बता रहा हूँ कि आप ये कुछ भी करें, मान लेते हैं आप कहते हैं जी मुझे ग्रीफ की कोई इमोशन है और वो बर्डन आपकी छाती पर यूजुअली मिलता है, जहाँ पर हमारी एक थाइमस ग्लैंड होती है जो 1400 केमिकल निकालती है जब हम स्वस्थ रहते हैं हार्ट पर, और अगर हम हार्ट के लेवल पर नेगेटिव हैं तो वो 1260 नेगेटिव निके आई मीन केमिकल निकालते हैं, यानी कि 2660 केमिकल का में नुकसान होता है।
अच्छा। ओके।
1260 नेगेटिव है और 1400 आपकी पॉजिटिव है।
जी जी जी।
तो आप एक काम करें, जब भी आप इमेजिन, ये याद रखिएगा, और जो भी इवेंट है आपके अंदर वो सब आपकी इमेजिनेशन में ही पड़ी है, यानी कि वो आपके सिर्फ और सिर्फ इमेजरीज में और फीलिंग्स में पड़ी हैं और साउंड्स में पड़ी हैं।
जी।
तो मैं एक छोटी सी टेक्निक आपको बता रहा हूँ कि किसी भी ट्रिगर को कोलैप्स कैसे करें अगर वो पेनफुल है तो। मान लेते हैं आपको किसी भी इवेंट से कोई भी पेन आ जाता है देखकर या इमोशनल पेन आ जाता है, तो उस इमेजिन करो कि वो सारी की सारी फीलिंग जो आपकी छाती से है वो आपकी लेफ्ट की हथेली में आ रही है। इस लेफ्ट की इमोशन को, बर्डन को यहाँ पर फील करो थोड़ा सा। हो सकता है यहाँ पर आप इसका कोई मेटाफोर संकेत भी ले सकते हो और इसका कलर भी ले लो एक बेकार सा, यानी कि आपने एक बेकार की फीलिंग को, उसके मेटाफोर, उसके संकेत को अपने इस हाथ पर लिया और एक आध आधी सेकंड के या आधी मिनट के लिए फील करो कि वो सारी इमोशन आपने यहाँ पर शिफ्ट कर दी है और उसके बर्डन को फील करो, यानी कि अब थोड़ा सा आप डिटैच हो चुके हो। ये कलर आपने ले लिया है। दूसरे कलर पर आप हाथ पर लो, ये आपका डिवाइन कलर होगा, यानी कि एक पॉजिटिव कलर होगा जिसमें आप कह सकते हैं कि मैं इंस्पायर्ड हूँ, मोटिवेटेड हूँ, विजडमफुल आध्यात्मिक कलर है, मैं विजडमफुल हूँ, मैं ब्लेस्ड हूँ, ठीक है ना।
कोई भी आध्यात्मिक कलर जो आप पसंद करते हैं।
और इसके लाइटनेस को, और यहाँ पर अच्छे वर्ड भी ले सकते हो आप, अपने कोई मंत्र ले सकते हो, कोई वाव साउंड ले सकते हो, कोई म्यूजिक ले सकते हो।
जी।
और अब आप इमेजिन करें कि इन दोनों हाथों पर इसका कलर डिफरेंट है, इसका डिफरेंट है, और आप कुछ देर तक ऐसे रगड़ते रहें और आंखें बंद करके इमेजिन करें कि दो, दोनों कलर्स बेसिकली रिलीज हो रहे हैं आपकी हथेलियों से और वो रंग बदलता जा रहा है, रंग बदलता जा रहा है।
जी।
और इमेजिन करिए कि रंग बदलते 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 आप पूरी इमोशन को हार्ट से आप इस हाथ पर लेते रहिए जिस पर आपने निगेटिव रखा था, और इमेजिन करें कि आप रगड़ते रगड़ते वो पूरा का पूरा इधर से भी आ रही है इमोशन पॉजिटिव और इधर से भी कलर, और वो पूरी तरह से, और धीरे धीरे इमेजिन करना शुरू करेंगे आप कि अब आपका पूरी तरह से कलर्स नीचे बदलता जा रहा है और इस हाथ को आप ऊपर कर देंगे, पॉजिटिव ऊपर लेंगे और अब इसको खूब देर तक ऐसे रगड़ेंगे।
ओके, तो आपके पॉजिटिव थॉट्स पावरफुल हो गए अब।
खूब देर का मतलब है आधी मिनट या 40 सेकंड 50 सेकंड तक इमेजिन करो कि आप इसे रगड़ते जा रहे हैं और आपको सिर्फ एक इमेजिन करना है कि जो आपका पॉजिटिव कलर है वो पूरी तरह से नेगेटिव कलर आपकी पाम को, आपकी हथेली को धो चुका है और आपकी हथेली में अब जरा सा भी नेगेटिव कलर यानी कि बर्डनसम फीलिंग नहीं रही है। और बस इस तरह से करते हुए आप इमेजिन करें कि द टोटल कलर जो आपका है वो सिर्फ पॉजिटिव हो गया है around your even your heart, and आप पाएंगे कि अब उसके प्रति आपका जो भाव था वो बदल चुका है।
हम्म हम्म ओके।
इतनी देर में ही आप उस ट्रिगर से बाहर आ जाएंगे, उस ट्रिगर को कोलैप्स कर चुके होंगे।
हम्म अच्छा, इसका प्रैक्टिस किया जा सकता है, धीरे धीरे करके प्रैक्टिस होगी, चीज़ें समझ में आएगी।
दो बार में ही आप उस इमोशन को ख़त्म कर सकते हैं, सिर्फ दो बार में।
हम्म वो जब we met जब वी मेट मूवी में था ना, वो लड़की अपने बॉयफ्रेंड को याद करती है जो उसको डिच करके चला गया था, तो वो हीरो उसको बोलता है कि ठीक है क्या हो गया तेरे लाइफ में से, अगर वो चला गया तो तू भी उसको फायर आउट कर दे। कहते वो जाता ही नहीं, मेरे जहन में समाया हुआ है, मुझे पल पल उसकी याद आती है, हर पल मैं उसके बारे में सोचती हूँ। कहता उसकी फ़ोटो है?
हाँ,
कहता हाँ फोटो है। फोटो निकाल। वो फोटो लेता है, कहता इसको जला, इसको जला और इसको फ्लश आउट कर, और कहता चल साले भाग मेरी ज़िंदगी से।
ऐसे ही होता है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही होता है।
हाँ, और वो फिर बाद में लड़की बहुत अच्छा महसूस करती है। तो बिलीफ सिस्टम ऐसे ही काम करता है शायद।
इसीलिए ऐसे ही एग्जैक्ट अगर हमारे सोसाइटी में भी आप देखें, हमारे पेरेंट्स, हमारे बाप दादा एक वर्ड बोला करते थे, पुरानी बातों पर मिट्टी डालो।
हम्म
एनएलपी की ये टेक्निक है। हम उस आदमी को कहते हैं कि वो इवेंट कब घटी थी, वो कहता हाँ, तो हम वो कहता जी वो तो घटी थी 2004 में, तो मैं कहूँगा तो दो आप 2023 में है तो 2004 कहाँ होगा, यहीं होगा कि पीछे होगा?
ओके। पंजाबी में मट्टी पाओ, छੱडो गल नूं है तो उत्थे मट्टी पाओ।
वो कहेगा जी बहुत पीछे होगा। तो मैं कहता हूँ कि उस माइलस्टोन को इमेजिन करो, उसका कलर इमेजिन करो, और अब आप इमेजिन करो कि वो इवेंट वहीं आप उसे ले जाओ, और वो कहता है कि जी नहीं जा रही है, तो मैं कहता हूँ धागा बांधो या एक रबर बैंड बांध दो मेमोरी के साथ, वन टू थ्री रिलीज़ करो इसको, और अब आप इमेजिन करो कि आप वहाँ पर एक बड़ा तूफान आ गया है और बहुत सारी मिट्टी उसके ऊपर आ चुकी है, कुछ दिखाई दे रहा है, कुछ सुनाई दे रहा है?
जी।
वो कहता है नहीं। इतना ही तो डिसोसिएशन करना है दिमाग के अंदर।
वो ठीक है, वो एप्पल एप्पल लैपटॉप में क्या होता है, कोई भी फाइल जब हम डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकलिंग बिन में जाती है, और रिसाइकलिंग बिन में जाकर उसको कहते हैं
<laughs>
खाली हो जाता है वो।
तो हम वहाँ पर कई बार उसे कहते हैं कि वहाँ इमेजिन करो वहाँ पर एक ब्लैक होल है और वो जो बेकार की मेमोरी है नए दस साल पहले, आप उसे उसी ब्लैक होल में जाते हुए और शू की आवाज़ सुनो, राइट, ठीक है ना, और उससे डिटैच होकर अब आप इमेजिन करो कि आपके सामने आपका फ्यूचर है जो गोल्डन हाईवे की तरह है, और उस पर चलकर देखो।
हाँ। हाँ, वो वो गायब हो गया।
कई बार आप ऐसा देखेंगे अमित जी के जब लोग आगे चलना चाहते हैं तो वो एक बात कहते हैं, यार ऐसा लग रहा है कोई मुझे पीछे से खींच रहा है, ये रियल है उनके लिए।
ओके।
तो कई बार हम कहते हैं कि वो क्या है, तो कहता जी ऐसा लग रहा है किसी ने हाथ पकड़ लिया, मेरा कंधा पकड़ लिया।
हम्म वो विचार होते हैं, वो पुराने विचार हैं जिन्होंने रोक रखा है।
तो कई बार सचमुच में हाँ, तो कई बार कंधे से वो हाथ को ऐसे ही तुड़वाया जाता है, हटाया जाता है। कई बार वो कहते हैं जी एक धागा सा खींच रहा है, तो हम कहते हैं एक सीजर लें और उसे काट दे और आगे चल के दे।
हम्म हम्म
याद रखिएगा, मूव ऑन करना इमोशनली बहुत ज़रूरी है पहले।
सर एक प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है, ये ज़्यादातर ज़्यादातर अगर देखा जाए तो 100 में से 90% लोगों के जीवन में वो घटित होता है। हम लोग चाइल्डहुड में हमारे साथ कुछ चाइल्ड अब्यूज़ हो जाते हैं या कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जो हमारे माइंड में ना डार्क सर्कल के रूप में रहती हैं।
एक डार्क पाथ के रूप में रहती हैं, डार्क स्टोरेज के रूप में रहती हैं, और यहाँ तक कि वो हम खुद भी किसी से शेयर नहीं करते हैं। ना हमने कभी मदर को बताया, ना फादर को बताया, ब्रदर को, सिस्टर को, किसी फ्रेंड को, किसी को नहीं बताया। काफ़ी सारे आज भी मैं मतलब अब मैं इस एज पर हूँ तो मेरे को पता है कि इस एज के बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके साथ बचपन में कोई चाइल्ड अब्यूज़ हो गया होगा, कोई ऐसी गलत घटना हो गई होगी, तो उससे उनका माइंड ना स्ट्रांग नहीं बन पाता है। वो कोई भी चीज़ करते हैं तो वो चीज़ें रिकॉल होती हैं। मैं सर ये चाहता हूँ कि आपके साथ मिलकर हम लोग एक सीरीज़ शुरू करें, और उस सीरीज़ में क्योंकि लोगों के बहुत सारे प्रश्न होते हैं, लोगों के मन की बहुत सारी दुविधाएं हैं जो बिलीफ सिस्टम से रिलेटेड है, उनके मन के प्रश्न हैं, उनकी परेशानियां हैं, जो वो कुछ करना चाहते हैं उसके बारे में किसी डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं। किसी वर्कशॉप में अगर जाते हैं, सेमिनार में जाते हैं, तो वहाँ ओपन पब्लिक होती है बहुत सारी, होता है कभी सौ लोग दो सौ लोग आपके वर्कशॉप में भी पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार लोग मैंने देखे हैं आपके ऑडिटोरियम में बैठे होते हैं।
Right right राइट राइट.
तो इतने सारे लोगों के बीच में बंदा डर के अपनी बात नहीं रख पाता, नहीं कह पाता, या कई बार मौका नहीं मिल पाता।
राइट.
तो मैं ये चाहता हूँ कि हमको एक ऐसी सीरीज शुरू करें जिसमें लोग अपनी समस्या हमारे पास भेजें, हमारी मेल आईडी पर भेजें, उनका नाम, उनकी जानकारी, उनकी इंफॉर्मेशन गोपनीय रखी जाएगी।
राइट right right बिल्कुल।
हम ये कहेंगे कि सपोज कोई जम्मू कश्मीर से है, हमने कहा भाई ठीक है दिल्ली का एक राम बंदा, उसकी एक घटना मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
हाँ।
मतलब वो मूवीज में देखते हैं ना कि समय को समझते हुए परिस्थितियों के अनुसार स्थान व व्यक्ति का नाम बदल दिया गया है।
राइट नाम बदल कर। हाँ। और बदला जा रहा है। हाँ हाँ।
तो इस तरह की हम एक सीरीज लेकर आए। एक Email Id हम लोग यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देंगे और यहाँ भी एक Email Id लिख देंगे।
बहुत बढ़िया।
आप मेल पर अपनी जो भी प्रॉब्लम आपकी लाइफ की रही है या जो आप करना चाहते हैं उसके बारे में हमें शेयर करें।
कोई ऐसी स्टोरी जो आपके पास आई I mean mean, आपको पेन दे रही है और आप उससे बाहर भी निकलना चाहते हैं, I will be sharing not only NLP बल्कि मैं आपको हिप्नो पैटर्निंग भी आपको सिखा रहा हूँ अमित जी के साथ।
जी। तो सर इसी तरह से हम लोग एक सीरीज शुरू करते हैं और जैसे रिस्पॉन्स आएगा उसको हम कंटिन्यू करते जाएंगे, है ना सर?
Sure, राइट, डन,
तो ये आज के कार्यक्रम से मैं जो आ, आप लोगों के लिए गिव अवे जैसे बोलते हैं ना, तो गिव अवे हो गया आपके लिए, टेक अवे मैं बोलता हूँ कि आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ मैं एक ऐसा प्रोग्राम जहाँ पर हम आपकी समस्या का समाधान बिना आपकी समस्या को उजागर किए आपकी समस्या का समाधान आपके लिए लेकर आएंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari और मेरे साथ Shri Ram Verma sir.
thank you,
Verma sir, हम दोनों मिलकर आपके सुनहरे भविष्य की कामना करते हैं।
thank you very much.
जय हिंद, जय भारत।